Hello students, welcome to swami vivekanand institute. My name is Shaheen and in this lecture video what we are going to discuss, we are going to discuss pricing decision concept. और इसे प्रीवियस लेक्चर्स में हम लोगों ने डिस्कस कर रखा है marketing management के सारे के सारे टॉपिक्स जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, नाउ pricing decision जो कॉन्सेप्ट होता है that is related to pricing. Pricing का मतलब फोर पीस को हम लोगों ने मार्केटिंग मिक्स में डिस्कस कर रखा है, that is price, place, product price, place, promotion, जिसमें से प्रोडक्ट डिसीजन को हम लोग ऑलरेडी प्रीवियस क्लासेस में डिस्कस कर चुके हैं। अब pricing decision का बात आती है, क्यों? क्योंकि price is related to the cost of the product. जो प्राइस है इसमें कॉस्ट तो जुड़ा हुआ है और एक मार्जिन जुड़ा हुआ है, ठीक है। मार्जिन क्या है? जो कि प्रॉफिट होता है कंपनी के लिए, ठीक है। तो कॉस्ट में जब मार्जिन को जोड़ा जाता है, प्रॉफिट को बनाया जाता है, तो उसमें क्या जो मिल जाता है, दोनों को मिला के क्या बनता है, आपकी सेलिंग प्राइस, या जिसको प्राइस बोलते हो आप, ठीक है। दोनों को मिला के, किस किस को मिला के, कॉस्ट को मिला के और मार्जिन मींस प्रॉफिट को मिला के प्राइस बनता है। नाउ pricing decision एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी प्रोडक्ट को या किसी भी कंपनी को सक्सेस दिलाने के लिए, ठीक है। कंपनी सक्सेस तब करेगी जब प्रोडक्ट सक्सेस करेगा, प्रोडक्ट सक्सेस करेगा तो आपका कंपनी तो ऑटोमेटिकली डेवलप कर जाएगी। तो राइट pricing स्ट्रेटेजी, जो बिल्कुल सही तरीके की आप स्ट्रेटेजी को यूज करते हो, वो ही बिजनेस को प्रॉफिट के लिए आगे लेके जाएगी। जैसे stay competitive and build customer loyalty, customer की लॉयलिटी को बढ़ाना, ठीक है, और क्या करना, कस्टमर की लॉयलिटी को बढ़ाना, कंपटीशन को बढ़ाना। In this comprehensive guide we will explore everything you need to know about. इसके अंदर सारा कुछ हम लोग पढ़ेंगे कि pricing decisions क्या होता है, मैन्युफैक्चरिंग कैसे करते हैं, इसकी डेफिनेशन, एग्जांपल्स और कौन-कौन से फैक्टर्स कंसिडर किए जाते हैं, वो कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं जो एनी हाउ रिस्पॉन्सिबल होते हैं, एनी हाउ अफेक्ट करते हैं मार्केटिंग की pricing के डिसीजन को। Now what do pricing decision mean, क्या मतलब है pricing decision का? मतलब होता है determining the selling price of product और सर्विस। एक प्रोडक्ट बनाया मैंने या एक सर्विस बनाई, उसकी कितनी कीमत रहने वाली है, उसका कितना कॉस्ट में मार्जिन जुड़ने वाला है, वो ही कहलाता है आपका price. Now it is an essential, जरूरी क्यों है? As it impacts a company's revenue, क्योंकि पैसा यहीं से आएगा।
प्रोडक्ट के बनने के बाद मनी यहीं से आएगा, प्रॉफिट मार्जिन यहीं से मिलेगा, मार्केट की पोजीशन यहीं से मिलेगी। जो pricing decision है, कंसिडर फैक्टर्स। pricing decision में कौन कौन से फैक्टर्स आते हैं? उसके objective, production cost, competition, market की demand and the value of the product और service प्रोवाइड्स कस्टमर। मतलब कौन कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं? कॉम्पिटिटर हो गया, प्रोडक्ट हो गया, प्रोडक्ट की कॉस्ट कितनी रहने वाली है, मार्जिन कितने रहने वाला है। आप समझो, समझ के देखना। मान लो हंड्रेड रुपीज मेरी कॉस्ट लगी है, अब मैं मान लो कॉस्ट के ऊपर टेन परसेंट क्या लगा रही हूँ, चार्जेस लगा रही हूँ, मार्जिन। तो ये प्रोडक्ट कितने का हो गया मेरा, ऑब्वियस सी चीज़ है वन हंड्रेड एंड टेन। लेकिन अगर मैं मार्जिन को बढ़ा लेती हूँ टेन परसेंट टू फोर्टी परसेंट, अब मेरी प्राइस कितनी हो जाएगी वन फोर्टी। अब सोच के देखो, ये कॉस्ट प्लस प्रॉफिट मार्जिन के ऊपर भी डिपेंड करता है प्रोडक्ट का प्राइस क्या रहने वाला है। मार्केट की डिमांड के ऊपर भी अफेक्ट करता है, मार्केट की टेस्ट और प्रेफरेंस के ऊपर भी अफेक्ट करता है। डिमांड मान लो एक सर्टेन प्रोडक्ट की बहुत ज़्यादा है तो अब ऑब्वियस सी चीज़ है उसका प्राइस भी क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिकली ज़्यादा हो जाएगा। तो उस सिनेरियो के अंदर नाउ एक की एडवांटेज है pricing decision का is that it allow business to generate revenue. लोगों को, बिजनेस को इनकम को जनरेट करने के लिए and earn profit by setting the right price. अगर आप सही प्राइस शिफ्ट करते हो बिल्कुल सही टाइम पे, business can attract customer willing to pay for the product और services. देखो कोई भी जो प्रोडक्ट है उसके प्राइसेस डिफरेंट डिफरेंट फैक्टर्स पे भी डिपेंड करते हैं और डिफरेंट डिफरेंट पर्सन्स पे भी, रिचर सेक्शन पुअर सेक्शंस पे भी डिपेंड करते हैं, ठीक है। और उन लोगों पे ये डिपेंड करेगा कि किस टाइप का प्रोडक्ट दे रहे हो, सुप्रीम प्रोडक्ट दे रहे हो, पुअर क्वालिटी का प्रोडक्ट दे रहे हो, गिफन गुड्स दे रहे हो, है ना, इंफीरियर गुड्स दे रहे हो, उस पे भी। A well-defined pricing strategy can be also help business gain a competitive edge over. अगर आप ठीक pricing की डिसीजन ले लेते हो तो कहीं ना कहीं आप अपने कॉम्पिटिटर के एज, राइवलरी को बीट अप कर पाओगे उस टाइप पे और आप पीक पॉइंट पे पहुंच जाओगे। ना ऑफरिंग अट्रैक्टिव प्राइसेस, अगर आप आपने प्राइसेस जो भी रखे उसके ऊपर आप अच्छे खासे discounts वगैरह दे रहे हो, कुछ अलग इंसेंटिव्स दे रहे हो, कुछ गिफ्ट्स कूपन्स वगैरह दे रहे हो, तो ये एक अलग इनिशिएटिव होता है जो कस्टमर को अट्रैक्ट करता है। कस्टमर क्या होंगे, इन्फ्लुएंस होंगे लोगों। फिर उसके बाद incentive customer to choose their product over their competitor, और कॉम्पिटिटर से आपके पास पहुंच जाएंगे। pricing decision और मदद करता है बिजनेस सेगमेंट को मार्केट के लिए, market by targeting specific customer groups with different pricing strategy.
This help business cater to unique needs. अब बिजनेस की भी अलग-अलग नीड्स है, उनको भी समझा जाएगा। And preference and maximise their revenue potential और maximise their objectives also. Objectives को भी समझ पाएंगे किसके थ्रू, मार्केटिंग के। However there are also some disadvantages. एक तो की फैक्टर हमने एडवांटेजेस ये सीखा था कि कहीं ना कहीं कॉस्ट में मार्जिन जुड़ा है और margin will be fluctuate according to the company to company. Now the disadvantages associated with pricing decision on one hand, on the key drawback is the risk of setting price too high or too low. देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर ये होता है कि आप प्राइस किस तरीके से शिफ्ट करोगे। देखो जैसे कि मैंने आपको बताया था प्रोडक्ट के प्राइसेस आपको डिफरेंट डिफरेंट सेगमेंट के बेसिस पे डिसाइड करने पड़ते हैं। तो आप बहुत ज़्यादा कम रखो या बहुत ज़्यादा ज़्यादा रखो, बहुत ज़्यादा ज़्यादा मतलब टू हाई वाला ये टू हाई वाला भी एक रिस्क होता है और टू लो वाला भी एक रिस्क होता है, तो दोनों ही एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ते हैं। ठीक है, तो क्या बोल रखा है, which can adversely affect company sale and revenue. Company की सेल और कंपनी की रेवेन्यू के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आप क्या प्राइजेस रखोगे। Now the next one is setting prices. अगर आप बहुत ज़्यादा प्राइस रखते हो, drive away price sensitive customer, customer छोड़ के चले जाएंगे जो उसको अफोर्ड ही नहीं कर पाएगा। ठीक है, बहुत ज़्यादा हाई रख रहे हो। While setting price too low, और अगर बहुत कम रख रहे हो तो आप सोच के देखो, मैं तो सोचूंगी इतना कम प्रोडक्ट का प्राइस है, अरे ये प्रोडक्ट तो बकवास होगा, इसकी क्वालिटी तो बकवास ही होगी। तो टू हाई और टू लो की अलग-अलग सिचुएशन वाली स्टैंड अप है। Lower profit margin, the perception of lower quality product. Another disadvantage is that pricing decision can be complex. Pricing decision difficult है ना, क्यों? क्योंकि अभी हमने पढ़ा कि ये डिसीजन हमें बहुत सोच समझ के लेना पड़ता है and challenging. They require careful consideration. बहुत सारे फैक्टर्स को सोचना पड़ता है जिसमें प्रोडक्शन की कॉस्ट भी आ जाता है, मार्केट की डिमांड भी आ जाती है, कंपटीशन भी आ जाता है और कंज्यूमर का बिहेवियर भी आ जाता है। बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है कि आप pricing क्या रखोगे, और इसी वजह से ये एक नुकसान भी है कि जो pricing होता है डिसीजन वो एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता है। Now the next one is, जो आप गोल रखोगे pricing decision का are typically centred around maximising revenue, profitability and market share. Pricing decision मदद करता है बिजनेस को कि वो अपना प्राइस सेट करे allied with their business goals and objectives. They enable businesses To balance the needs for revenue. देखो ऐसा भी नहीं है कि आप प्रॉफिटेबिलिटी के बेसिस पे अगर आप काम कर रहे हो, आपका ऑब्जेक्टिव है, तो आप ये भी नहीं कि कस्टमर की नीड्स और वांट्स को ध्यान ही नहीं रखोगे, है ना। तो आपको रिवेन्यू तो जनरेट करना है, लेकिन कस्टमर की नीड के अकॉर्डिंग, ठीक है, रिवेन्यू जनरेट करना है, प्रॉफिटेबिलिटी करनी है with the need to remain competitive and attract customer. Customer की नीड के ऊपर और कंपटीशन, जो कॉम्पिटिटर है उसकी नीड के ऊपर भी डिपेंड करता है कि जो आपका प्रोडक्ट है वो किस टाइप का होना चाहिए और उसके प्राइजेस क्या होने चाहिए। Now the next one is how is pricing decision related to accounting. देखो जो pricing decision होता है ये फाइनेंशियल अकाउंट्स में मदद करता है, है ना, फाइनेंशियल अकाउंटिंग में एनी हाउ हेल्प करता है, उसके रूल्स प्रोसीजर्स के ऊपर डिपेंड करता है, इसीलिए ये अकाउंटिंग के लिए हेल्पफुल है। Pricing decision अकाउंटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है और ये एक दूसरे से जुड़े हुए हैं क्योंकि ये कंपनी की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस पे मदद करते हैं, एनी how इफेक्ट डालते हैं, अकाउंटिंग प्रैक्टिस पे डालते हैं। अगर आप अच्छा इफेक्टिव pricing decision लेते हो, require understanding accounting principle and financial data to ensure that price set covers the cost and generate. तो मतलब अगर आप एक अच्छा pricing decision ले रहे हो, इससे क्या पता चलता है कि आप अपनी कॉस्ट तो रिकवर कर ही रहे हो, उसके अलावा आप कुछ ना कुछ प्रॉफिट भी जनरेट कर रहे हो। One of the primary ways pricing decision are related to accounting is through cost accounting. देखो कहीं ना कहीं ये कॉस्ट अकाउंटिंग में हेल्प करेगा, ठीक है। इन्होंने बोला ये अकाउंटिंग में हेल्प कैसे करता है, तो हमने बोला एक तो ये फाइनेंशियल अकाउंटिंग में हेल्प करता है, है ना, अभी हमने पढ़ा फाइनेंशियल परफॉर्मेंस की वजह से फाइनेंशियल अकाउंटिंग में हेल्प करता है, और कॉस्ट अकाउंटिंग में हेल्प करता है क्योंकि ये प्रोडक्ट की कॉस्ट के ऊपर टॉपिक है और प्रोडक्ट की कॉस्ट को रिड्यूस करना कॉस्ट अकाउंटिंग का पार्ट होता है। तो cost accounting involve calculating the cost of producing a product और service including direct and indirect cost and determining the best pricing strategy. और सबसे बेस्ट pricing स्ट्रेटजी को चूज करना टू इंश्योर कि जो प्रोडक्ट और सर्विस है वो प्रॉफिटेबल रहे, वो एटलीस्ट रिवेन्यू भी इनकम को जनरेट कर पाए और भी आगे के अपने पॉइंट्स को कवर कर ले। नेक्स्ट देखो कॉस्ट अकाउंटिंग का बता दिया, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन कॉस्ट स्ट्रक्चर को भी हेल्प करता है, क्यों? क्योंकि ये कॉस्ट से रिलेटेड है कॉस्ट अकाउंटिंग, और पर यूनिट कॉस्ट की भी बात की जाती है यहाँ पे।
Next, pricing decision also impact financial reporting and accounting practice. Revenue recognition कौन सा कॉन्सेप्ट होता है? मनी और मनी रिवेन्यू रिकॉग्निशन, मनी जो आपका मनी कॉन्सेप्ट होता है एक तो है ना, और एक रिवेन्यू रिकॉग्निशन होता है कि व्हेन रिवेन्यू इज रिकॉग्नाइज्ड, कब रिकॉग्नाइज किया जाएगा? जब उसकी पेमेंट होगी। Determining when revenue is recognized in a company's financial statement, pricing decision affect करता है रिवेन्यू रिकॉग्निशन को, क्योंकि ये कहीं ना कहीं सेलिंग प्राइस के ऊपर डिपेंड करता है और सेलिंग प्राइस pricing decision का इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। On the selling price of the product और service sold, this require accurate sale. ये आपको कौन बताता है? रिवेन्यू रिकॉग्निशन। एक्यूरेट सेल बताता है, उसका प्रूफ बताता है, डेटा ट्रैकिंग बताता है। तो ये कौन बताता है? pricing, है ना। और pricing किससे के लिए जरूरी है? अभी हमने अकाउंटिंग में सुना, कॉस्ट अकाउंटिंग के लिए जरूरी है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग के लिए जरूरी है, इवन फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के लिए भी जरूरी है, क्योंकि ये एक तरीके का आपका क्या दे रहा है? प्रूफ दे रहा है, इनवॉइस दे रहा है कि इतना प्रोडक्ट हमने इतने प्राइस पे उसको खरीदा है। Now what are the factors affecting pricing decision, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। ऑब्जेक्टिव ऑफ द बिजनेस, देखो ऑब्जेक्टिव तो बहुत सारे टाइप के होते हैं, जैसे मान लो सेल्स मैक्सिमाइजेशन और एक तरफ हो गया प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन और एक तरफ हो गया वेल्थ मैक्सिमाइजेशन। बहुत सारे ऑब्जेक्टिव हो सकते हैं ऑर्गेनाइजेशन के। तो अगर सेल्स मैक्सिमाइजेशन जो मेन प्रॉफिट है, तो यहाँ पे आप pricing कम भी रखोगे ना तो एक बार को चलेगा। क्यों? क्योंकि आपका मेन मोटिव क्या है? ज्यादा से ज्यादा सेल सेल सेल्स, ठीक है, प्रोडक्ट के प्राइस की इतनी नहीं। जबकि आप प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन रखोगे तो आपका जो pricing रहेगा ना वो बहुत ही अच्छा खासा रहना चाहिए, हाई लेवल का रहना चाहिए। और जो वेल्थ मैक्सिमाइजेशन होता है वो शेयर होल्डर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी डिपेंड करता है। तो जो ऑब्जेक्टिव होता है बिजनेस का, ये डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट्स पे डिसाइड करता है कि pricing क्या रहनी चाहिए। There may be various objectives of the firm such as getting a reasonable rate of return, return maximum मिल सके, ये किसमें आएगा? वेल्थ मैक्सिमाइजेशन में। To capture the market, maintenance of control over sales and profit. जो pricing पॉलिसी होती है that should be established only after proper consideration of the objective of the firm. तो pricing decision कब लेना चाहिए? जब अच्छे से आप ऑब्जेक्टिव को एनालाइज कर चुके हो, उसके बाद आपको pricing decision लेना चाहिए। Now cost of the product, देखो कॉस्ट भी एनी हाउ हेल्प करता है। मान लो कॉस्ट है हंड्रेड, मार्जिन है वही अगेन टेन परसेंट, तो कितना हो जाएगा आपका जो वैल्यू है वो वन हंड्रेड टेन हो जाएगा। मान लो कॉस्ट को बढ़ा घटा दिया जाए तो क्या सेलिंग प्राइस पे अफेक्ट पड़ेगा? बिल्कुल। कॉस्ट को घटा बढ़ा दो या प्रॉफिट को परसेंट को या प्रॉफिट को नॉर्मल बढ़ा घटा दो, दोनों ही सिनेरियो में it will reflect back to the sales price. तो इसीलिए ये किसको अफेक्ट करेगा? सेल प्राइस को करेगा। Cost of the product. Cost and price of the product are closely related. Normally the price cannot or shall not be fixed below its cost. Cost से कम क्या लेके जाओगे और कितने टाइम तक लेके जाओगे? मान लो कॉस्ट से कम पे बेचते हो आप, ये भी स्ट्रैटेजी होती है, एक एक स्ट्रैटेजी होती है कि कॉस्ट से कम पे एक टाइम तक बेचो, आप मोनोपोली रिकवर कर लो और मोनोपोली के बाद अपना प्रोडक्ट बना दो, जैसे जियो ने किया। नाउ द कॉस्ट, कॉस्ट है मान लो हंड्रेड, अब आप हंड्रेड से भी कम पे बेचोगे नाइन्टी पे, तो आपकी शटडाउन वाली सिचुएशन नहीं हो जाएगी। हाँ वो अलग बात है कि फाइनेंशियल सिचुएशन बहुत अच्छी है कंपनी की तो वो बियर कर भी सकती है, लेकिन नॉर्मल सिनेरियो में कॉस्ट से कम प्रोडक्ट को आप नहीं बेच सकते, जिसमें प्रोडक्ट एडमिनिस्ट्रेटिव सेलिंग कॉस्ट वगैरह जुड़ी है। Price also determine the cost, यहाँ पे प्राइस में भी कॉस्ट को जोड़ा गया है। Now market position, the price of the product of different producer are different either because of difference in quality, because of the goodwill of the firm. क्या होता है कि अलग-अलग कंपनी के गुडविल के ऊपर भी डिपेंड करता है कि मार्केट की पोजीशन किस तरीके की होती है या pricing किस तरीके का होता है। जब कंपनी एक लेवल तक पहुँच जाती है तो pricing doesn't matter to the effect और the goodwill of the company. लोग उस ब्रांड को, उस प्रोडक्ट को खरीदेंगे ही खरीदेंगे, बट एक certain situation of time frame के लिए मार्केट पोजीशन अफेक्ट करती है। और रेप्यूटेड कंसर्न में फिक्स में फिक्स हायर प्राइसेस, देखो लिखा है कि वो हायर प्राइसेस फिक्स कर सकते हैं for its product. On the other hand जो नया प्रोड्यूसर है उसको कम में ही प्राइस बियर करना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि ज्यादा रखोगे लोग आपको जानते नहीं है और आपने ज्यादा प्राइस रखा है, उस सिनेरियो में प्रोडक्ट आप मार्केट से बाहर हो जाओगे। Now the third one is price elasticity and demand elasticity. Price elasticity may you called as the fluctuations in prices. ठीक है, प्राइस इलास्टिसिटी भी अफेक्ट करती है प्राइस के डिसीजन को, प्राइस के फिक्सेशन को। प्राइस इलास्टिसिटी का मतलब होता है the consequential change of demand. Demand कितनी बदल रही है अगर मैं प्राइस को बदल रही हूँ।
अगर मैं एक कमोडिटी के प्राइस को बदल रही हूँ तो डिमांड कितनी बदल रही है। इफ डिमांड इज इलास्टिक, अगर डिमांड इलास्टिक है तो firm should not fix high prices. Demand fluctuate कर रही है ना, डिमांड इलास्टिक का क्या मतलब है कि डिमांड ज्यादा कम हो सकती है। अगर ज्यादा कम हो सकते तो आप ज्यादा पैसे रख कैसे सकते हो, क्योंकि जैसे आपने ज्यादा प्राइस किया डिमांड तो फ्लक्चुएट हो जाएगी, है ना। तो जहाँ प्राइस इलास्टिक होती है वहाँ आप, जहाँ डिमांड इलास्टिक होती है वहाँ आप प्राइस हाई फिक्स कर ही नहीं सकते। लेकिन जहाँ डिमांड इनइलास्टिक हो जाती है, जैसे कि दवाई वाली सिचुएशन हो गई, तो उस सिचुएशन के अंदर क्या हो जाएगा कि आपने डिमांड इनइलास्टिक कर दी तो प्राइस ज़्यादा हो कम हो लोगों को प्रेफर करना ही पड़ेगा। शुड नॉट, और क्या हो सकता है, it should fix lower price than that of the competitor. Product stage in the life cycle of the product, pricing decision affect करता है स्टेज ऑफ द प्रोडक्ट की लाइफ साइकिल में। In the introductory stage of the product, starting वाले फेजेस में कोशिश यही की जाती है कि जो प्राइस होगा प्रोडक्ट का वो लो ही रखना चाहिए, क्यों? क्योंकि कॉम्पिटिटर को वन मिनट नहीं लगेंगे आपके प्रोडक्ट को आउट करने से मार्केट के। Now the next one is product differentiation. हाँ, अगर आपका प्रोडक्ट मार्केट में लोगों से हटके है तो, तो आप ज़्यादा प्राइस भी रखोगे तब भी लोग आपके पास आएंगे आपके प्रोडक्ट को खरीदने के लिए। लेकिन आपका प्रोडक्ट सिमिलर है और फिर भी आप प्राइस ज़्यादा रख रहे हो तो kick out from the market, ठीक है। Now the price of the product also depend upon the characteristics of the product. In order to attract the customer different characteristics are added to the product, such as अलग-अलग प्रोडक्ट को ये यूज किया जाता है। और बाकी मैंने आपको बता दिया कि प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन किस तरीके से प्राइस को रिफ्लेक्ट बैक करता है। Buying pattern of the consumer, मान लो एक कंज्यूमर उस प्रोडक्ट को डेली बेसिस पे ऑन अ रेगुलर बेसिस खरीद रहा है, खरीद रहा है, खरीद रहा है, तो उसके प्राइस फ्लक्चुएट करेंगे तब भी वो हैबिट है उसकी तो वो कंज्यूम करेगा। लेकिन अगर तो क्या है बाइंग पैटर्न डिफरेंट है तो उस सिनेरियो में आप प्राइस को फ्लक्चुएट नहीं कर सकते। If the purchase frequency of the product is higher, lower price should be fixed to have a lower profit margin. It will facilitate increase the sales volume and the profit, total profit. इन्होंने क्या एग्जाम्पल दिया, इन्होंने बोला है अगर परचेज बार-बार मैं कर रही हूँ तो प्राइस क्या रखो, कम कम रखोगे तो ज्यादा सेल्स होगी और ज्यादा सेल्स होगी तो प्रॉफिट भी क्या होगा, ज्यादा, ठीक है। ये वाला ये लोग ये एग्जाम्पल दे रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो, फिर उसके बाद economic environment, in recession period the prices are reduced, price को कम कर दिया जाता है रिसेशन पीरियड में और प्राइस को बढ़ा दिया जाता है बूम पीरियड में, ताकि प्रोडक्शन की कॉस्ट को रिकवर किया जा सके। Government policy, price discretion also affect by the price control by government through enactment of legislation when it is thought proper to arrest the inflation trend in the certain commodities. मतलब अलग-अलग गवर्नमेंट की पॉलिसी भी प्राइस को फिक्स करने में, प्राइस के फैक्टर्स को अफेक्ट करने में एनी हाउ हेल्प करती है। मान लो इस टाइप का कोई प्रोडक्ट आ गया जहाँ पे गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा टैक्स लगा रही है, टैक्स लगाने की वजह से उसका ऑटोमेटिकली प्राइस ज़्यादा हो जा रहा है, तो यहाँ पे गवर्नमेंट रोल प्ले कर रही है ना प्राइस के बढ़ाने और घटाने के ऊपर। तो इसी तरीके से ये सारे फैक्टर्स अफेक्ट करते थे आपके प्राइस, अ, pricing decision को। तो pricing decision का कॉन्सेप्ट और उसके फैक्टर्स कौन-कौन से उसको अफेक्ट करते हैं, ये आपके एग्जाम सिनेरियो से बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर वीडियो में मिलेंगे। अगर आपको कोई भी डाउट होता है इस लेक्चर से रिलेटेड तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हो, आपको उसका रिवर्ट टाइमली मिल जाएगा। और फिर आप लोगों से और नेक्स्ट लेक्चर्स में मीटअप करते हैं।